एक बड़े लिखे बंदें हैं, इतने बड़े आलम आप बने फिटते हैं, आपको तो बड़ा टेक्निकली, आपको तो एपल टु एपल कमपेरजन करना चाहिए। आपको तो सिफ अपनी Hello, दोस्तो, Assalamualaikum कैसे हैं आप सब लग, I hope आप सब लग अच्छे होंगे, दोस्तों मैं हुश्यमा खान दोस्तों आज की हमारी जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है क्या अलियास्लाम की हातों हजरत उमर की पिटाई हुई थी तो आज की इस वीडियो में जिस भाई साब ने अलेहरी साब से ये सवाल किया है दोस्तों तो मैं ही समझती हूं दोस्तों अगर वो सही जवाब देते हैं किसी बात का और हम किसी से कोई सवाल करते हैं तो उसको तो उसका अगर हमें सही जवाब मिल जाता है तो हमारा फर्ज है कि उस बात को हम एकसेप्ट करें दोस्तों तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से अल्लेरी साम ने इस बात का जवाब दिया है तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग होने वाली है वीडियो को पूरी देखेगा तो चले दोस्तों वीडियो के शुरू करते हैं मेरा सिर्फ क्वेशन था ये जो आप लोगों का अकीदा है या जो भी एक स्टोरी आप लोग सबको सुनाते हैं बीबी पाक की शहादत के बारे में इसमें मेरे आपसे सिर्फ एक दो क्वेशन मेरे होंगे और मैं कोई किताबी बाते आप से नहीं करूंगा क्यूंकि मैं खु कुरान के अलावा मैं तो किसी और कताब पे मनो मन बलीफ करने के लिए त्यार नहीं हूँ मैं नहजु बिलागा भी पढ़ता हूं मौला अली की जो बहुत शोक है पढ़ने का लेकिन क्या कुरान के लावा कोई चीज भी 100% प्रिजर्व नहीं है ना हो इनी सकती है मेरा बात समझा दीजिए कि आज अगर मेरे घर में कोई इंसान आके मेरी बीबी के साथ इस्ता की हरकत करता है तो मैं यह बरदाश नहीं कर सकता हूं तो मौला अली कैसे बरदाश कर सकते हैं मौला अली कि उस लफकार उस टेंब किदड़ राइग थी बरदाश नहीं किया उन्ह किताम सुलाइम Ibnкой Diesel Filaili, किताम सुलाइमिपन stressing Clinton किताम सुलाइमिपन Cristina Hanali पांच सभषियासी, ने यहृषियाशी अब 3585, पांच सभषियासी तुह सीरियासी प्पांच सभषियासी अपके आउचियासी यह सफर नमर 5 से उची- आजी आशी आपके आवाज एक मैंटर भाई select कर रहा है हुआ है आपने खुर आपने आवाज म्यूट किया मेरे जाने से म्यूट नहीं है आपके अपने जाने से म्यू फवाइन सुनू बहुत अजवाब मेरा घलत वीए तो सुन लो पहला तो आप ने कहा है कि आमीर-المप्म faal ने बरदाश्ट कियों कि यह लड़ा क्यों नहीं है तो यह हमारा अकिद्ह नहीं है उन्हों बरदाश्त यह अब लड़ा धिरन किताब ही धार उसकरती में किसा का किसा एक हुछ है? ऑर चों कोहां हा जो या कईूच पूर बंधinku बना हो fanta है बोलें बोलें concern हमारा रकीदा पोछीना चाहता है ना मैंने तो नहीं कहा कि मैं आपका अकिदब बतारहू हूं मैं अपना अकिदब बतारहू हूं अपना अकिदब मैं अपने जबान से कह दूँ तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि यह शक्ष अइजूट कह रहा हूं क्योंके लोगों के जहने में एक जूटी बात पहल गई गय și है और वो समझते हैं कि अगर मैं उसके मुखालिफ बात करते हूं तो वो कहते हैं कि अल्ला यह रिजूत कह रहा है तो मैं किताब इसलिए दिखा रहा हूं ना कि आप उस पर यकीन करें बलके इस बात पर यकीन करें कि जो मैं कह रहा हूं वो शीयों का अकीदा है शीयों आ इस बात पर अकीदा रखते हैं तो ये अकीदा जूड है ना वो ये वजुड है वह अलग जगा है अकीदा अलग बात है तो बात खुत होगी तो आम मानने ले जूड लिखा होगा है यजू कि अन्यक्त होगी नैी बात खातम नहीं होगी है कि अमर आया है वहाँ पे घर पे हमला किया आगला है अमीर अमिर अलिया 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 अ वोजह अन्फ हुव रखबत है उसके नाक को चोड़ लगाए और उसके गर्दन को चोड़ मारा है वहम्मा बिकतल है और अमीर उल्मॉणिय अलिक स्थम उसको कतल भी करने लगे ते फ़दकर और रसूलिल्लाही सल्लाही लिह वाम्मा उसाह भी पिर रसूल पाक صلی اللہ علیہ وسلم की वसीयत और उनका हुम उनके जहन में ता कि जो लोग आपके खिलाफत पफे हमल् gradually करेंगे और आपके घर पर उम्ला करेंगे अगर आपके पास अनसार काफी तैदाद में नहीं है सिपाही काफी तैदाद में नहीं तो उनसे गिताल ना करें उनसे जंग ना करें कुरान की आयत है कि अगर किसी चीज़ पर आपकी थाकत नहीं है तो आपके वाजिब नहीं किया है ठीक है ना रसूल पाक अल्लाई अल्युज़ जब मक्ये में ते तो उनके अस्षाब मारे जाते थे सुमये जो हज़़़्त अमार की वालिदा थी उनको मार मार की बिचारी को गतल कर दिया रसूल पाक अल्लाई अल्युज़ नहीं लड़े किके ना कुफार के खिलाफ क्यूंके वहां पर उनके पास साथी नहीं था अगर आपके पास साथी नहीं हो तो आप उनके खिलाफ जिहाद ना करें तो जब रसुल पाक के वस्यद जिहाद में ताक तो उस अल्लाह की गसम जिसने मुहम्मद को नभी मना कर बेजा ये बन सुहाग ए बदकार आउरत के बेटे ल़ ला किताब मिन ल्लाह सबख वाहद अहिद इलेया रसुल ल्लाह जिसन तुम मैं तुझे तुजे सबख सिकाता कि तुके भी मेरे घर में दाखिल ना होता तो ये कहना मेरे अज़िजो शियाव ने रवायत किया तो ये एक जहालत है मेरे महतरम नाजरीं के लोगों ने पहला दिया है महरूफ कर दिया है कि शिया अकिदा रखते हैं कि सहाबा ने हज़रत जहरा सलाम लालहा को शहीद किया और शियों का अकिदा है कि अमीर अल्मुमिन अल्यासम बस देख रहे तो एक जूट है अकिदा एक जूटी बात है तो आप लोगों ने आपके अल्मा आपको सिकाते हैं उसके हकीकत नहीं है अमीर अल्मुमिन अल्यासम जशख ने हमला किया था उसको सबक सिकाया था लेकर उसको कतल कर दोरूथ उसके कई वज़ुहाथ है एक वज़ाए यह मैंने अर्फ किया कि रसुल पाक भी उस्तिए है दूसरी वज़ा मैं आपको पुर्ण अतरो प्रजमे को तर्जमे के साथ आपको दिखा देता हूँ कि प्रशुल भी पुर्ण को पता है उस्तिया अपको पता है पुर्ण में Lut al show's के क्या काणि विइ वश्व कrition के काणि आक मालूं है ? यही की जी भीलकुल भीत आ है क्या काणि वजिए बूअप कला काणि काणि глуб Law тоже काणि वही जब व Mainly की तरफ जाते हैं तब्लीग के लिए और को पूर्म को तंग करती मैं सुरह पूद पूद निका दूँ आपके लिए सुरह हूद आवाज नहीं आपकी आ रही है आवास एए मेरे मुझ़ी बोलें यह कुरान मजीद है और अर्दू तर्जमे के साथ ठीक है ना अर्दू तर्जमे के साथ सुनें मैं इसको फुल स्क्रिन कर देता हूं ताके लम्मा जाद रसुलना लूतन सी अबहिम वदाक बहिम धर्णा वकाल हादा यवम असीब ताहर कादरी साथ के तर्जम क्या है और जब हमारे फिरिश्टे लूत आए तो वो उनके आने से प्रेशान हुए और उनके बाइस और उनके बाइस उनकी ताकत कमज़ोर पड़ आपको पता है कि ये मुकिना फितना क्या है पता है आपको वात नहीं कर रहा है क्या आप बतां क्या क्या क्क हॉप जा गव्यों राउन इले और उसके कोम दोड़ती हुई तो वही हुआ जिसका अंदेशा था और लूत अलाई इसम के कोम महमानों के खबर सुनते ही उनके पास दोड़ती हुई आगए और पहले ही बुरे काम क्या करते थे लूत अलाई अलाई इसलाम ने कहा अलाउ जब कोई पढ़ँ तो साकित रहो लूत बदमाश भी कयसे बदमाश? नाजरी बदमाश भी आयसी है? लूत अलाई इसलाम के घर महमाना आए फरिषते इनसान की शकल वाया हैँ खबसूरत खबसूरत नवजवानों की शकल में तो उनको ख़बर आ गई को शवक हुआ किसका नसजीर विल्ला फैल बद का बुरे फैल का शवक हुआ और गर में गुस गया जबर्दस्टी और कहा के हम आपके मेहमानों के साथ वह काम करना चाहते हैं आप बुरे आदमी हैं बुज़र्ग आदमी आप यहां से निकल जाएं यार आप मेरी बात सुने कर रहा हूं तो तो जो कह रहा है कि कुरान नसका मेरे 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 म बेगेरती का, बेहयाई का, बेशर्मी का, बदमाशी का, बई नभी ना भी होना, एक बुजर्ग है कौम का, एक बुरा आदमी है, नेक आदमी है, लूत अलेहिसलम, नभी ना भी होना, उसके गर मेहमान आए, अब कुछ घुंडे आ जाते हैं पूरा कौम हो, सब घुंडे, आ जाते हैं इसके गर में जबर्दस्ती के आपके महमानों के साथ, उनको महमानों को हम रेप करेंगे, आपको बो कुछ बोलने का हक नहीं है, ठीक है न, कुछ बोलने का हक नहीं है, कुछ बोलने का हक नहीं है, आगे क्या होता है मेरे मुहतर नाज मुलाहिज़ा फर्माई पालू लूत अलियसेल्साम क्या कह है? मेरे कावं की बیटियां हैं वो पाकिजा हैं तुम्हारे लिए उन से तुम निकाह करो तुमें ज्यादा तुमें शहावत, तुमें शहावत की फिकर है बहे बैह बेह बे才ए और मुझे बे इज़त ना करो मेरे मेहमानों के सामने क्या तुम्हारे दर्मियान कोई एक शख्स जवान मर्द आदमी सभी किरदार आदमी नहीं है ठीक ना? अब आप मुझे बताओ जमाएतों मरिया तुम्हारे नजदीक लूत अफजल है या अली अफजल है नभी अफजल है या एक सभावी अफजल है तो लाऋज़ी बाज़ से तुमकरई कैंगी नभी अफजल है लूत अवलें तुम्हारे दून तलवार क्यों नहीं उटाया कोईम ने क्या किया का? वो बोले तुम खूब जानते हो कि हमें तुम हारी ऩह फो हम की बेटियों से कोई गरज नहीं है, और तुम यकीनन जानते हो जो कुछ हम चाहते हैं, हम क्या चाहते हैं, या निमानों लवात करना चाहते हैं लूत आलेिए पकूवतान अव आौई इला रुकन शौदी لوت علیہ السلام نے کہا کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی حمد ہوتی یا میں آج کسی مضبوط قلعے میں پناہ لے سکتا तो لوت علیہ السلام نے उनके خلاف جہاد نہیں کیا तुम क्या जवाब देते हो यहांपर वाई तुम क्या जवाब देते हो لوت علیہ السلام कहे दो बुजदलत काफिर हो जाओगे नभी को बुरा कहना कफर होता है के दो उनका एमान कमजोर था काफिर तुम क्या जवाब जमात मरिया मुझे बताओ अपने अलमा से तुम ये बकवास सी कि आजाते हो नहें तर कि अलियु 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 तलवार नहीं उटा है कोई तकवा नहीं कोई जजबई शहादת नहीं सब कह दो तुम काफिर हो जाओगे दिन से खारजwow पर वज़ा क्या है कि ओनों नितलवार नहीं उटा है लूट अलियु अलियु सलम जो तुमारा जवाब हो लूट ये ससलम के मुतलिक है वही हमारा जवाब, हमीरुलमुमिन, अहल बैतताहरीन, अले वसलाम के लिए, यह जवाब आपका पुर्ण में से है, आप इस वाई को लाते हैं, कि यह क्या कहना चाते हैं, बोलो अब क्या कहना चाते हो, लुपी सवाब, आच्छा, अलाज्यरी सब्साब मैंने आपकी सारी बाते हैं, बड़े घोर से सुनी है, अब आपने मेरी बाप में बोला नहीं है, आप अपसे सवाल की है, आप उसका जवाब दे रहे हैं, गंदम, आप एक बड़े लिखे बन थे हैं, इतने बड़े अलम आप बने फिटते हैं, आपको बड़ा टेकनिकली आपको आपको तो वो जब उसकी ब्रॉट अब हो जाती है वो उस गाय को बटमीजी ना करो बासो मेरी वो आपकी मिसाले मेरी मिसाल नही है तुम बटमीजी ना करो तुम मेरे साथ प्यार से महबबस से बात करो वो मेरी मिसाल नहीं मैरी मिसाल नहीं जिसने गाय का पउर्चाप पिया पुत्रे का पिशा को पिया वो आप क्या वाजान उंगे आप वी मैं नहीं हूँ लिए नृप किछौड़ दो आदब से बात करो पिर आपसे बात ओग करो तो अच्छा जवाब दिया है अजन नलेश सहब ने और जिस तरीके से इन्होंने कौमे लूट की मिसाल देकर समझाया है दोस्तों कि हमने पहले कौमे लूट का एक वाकिया देखा था आपके साथ ही बैटकर मैंने देखा था तो उससे वर्द कीजिए दोस्तों हमारे घर में कोई حملہ करने के लिए आ रहा है तो हम अपनी हिफाज़त के लिए कुछ न कुछ तो करेंगे ना उसे ये तो नहीं कहेंगे कि तुम हमें पतल कर दो ये हमें जाब से मार दो तो जाहिर सी बात है सामने वाला जवाब जरूर देता है तो दोस्तों अलियालीसलाम में इतनी ताकत थी कि वो एक मिनिट में उनको गत्लक कर सकते थे लेकिन वो अल्लत अल्ला के हुक्म से और हुदूर अपाक ने जो उन्हें सिखाया था उन्हें बताया था उस पर अमल कर रहे थे कि इसलिए उन्हें उन्हें कुछ महीं खाथा। तो इसी तरह हैं अल्ला कि आंटल beams Birkenkeby उनको सबक सीखाया था तो इसलिए उन्हें महापर कोई जिहाद करने की जरूरत ही नहीं पड़ी थी तो इसी तरही बात हो हसनल लेजी साब समझाने की कोशिश उने कर रहे थे लेकिन वो समझ नहीं पाए और उल्टा सिधा उन्हें बोलने लगे तो ये बात बहुत ज़दा गलत है जबकि उन्होंने सही जवाब दिया था तो उस बात को एकसेप्ट कर लेना चाहिए अगर वो सही जवाब दे रहे हैं तो क्योंकि मेरी भी यही बात है दोस्तों अगर मुझे वो बात सही लगती है तो मैं उसको एकसेप्ट करती हूँ और जब मुझे बात सही नहीं लगती उसको मैं गलत ही क्याती हूँ सही नहीं क्याती तो वापस ओ आपको वीडियो पसंद आई हो गिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजेगा, सब्स्राइब कीजेगा कॉमेंट में मुझे जरूर बताया करें कि आपको वीडियो कैसे लगे चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना बहुत सारा ख्यार रखते रहेगा अल्हाफेज